डेट है आज 17 जून 2023। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है इंडियाज बिगेस्ट नेचुरल आर्क। ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। Recently geological survey of India ने इसको डिस्कवर किया है, नेचुरल आर्क को। इंडिया के सबसे बड़ी प्राकृतिक आर्क ये मिल गई है। पहले जानेंगे जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या है, फिर इस आर्क के बारे में डिटेल में जानेंगे। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है जो, ये देखो अठारह सौ इक्यावन में बनाया गया था, अठारह सौ इक्यावन में अंग्रेज़ों ने। अब ये मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंडर काम करता है, मिनिस्ट्री ऑफ माइंस, खादान का जो मंत्रालय है उसके अंदर। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कोलकाता में, वेस्ट बंगाल में इसका हेडक्वार्टर है। ये तीन बातें इसके बारे में याद रखनी है आपको। ये सर्वे करता रहता है, सर्वेक्षण करता रहता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। अभी इंडिया की नेचुरल आर्क जो खोजी है वो बिगेस्ट बन गई है। और कहाँ पे खोजी है? उड़ीसा की सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में केंदुआडीह ब्लॉक है, यहाँ पे खोजी है। ये है नेचुरल आर्क। ये देखो किसी ने बनाई नहीं है, ये रॉक्स है, चट्टान है, उनसे खुद ही ये कट के बनी है। और ये ओवल शेप में है, ओवल मतलब अंडाकार शेप में जो आपको दिखाई दे रही है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने ये भी कहा है कि इस, इस नेचुरल आर्क को जो सुंदरगढ़ फॉरेस्ट डिवीजन में कनिका रेंज में है, कनिका रेंज मतलब कनिका ये पहाड़ी है, रॉक्स है जिसका नाम है, जिसमें ये नेचुरल आर्क बनी हुई है, इसको जियो हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया जाए। जियो हेरिटेज साइट क्या होती है इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे लास्ट में। पहले इस नेचुरल आर्क के बारे में पढ़ते हैं। अगर इसको जियो हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया गया तो फिर इसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करनी पड़ेगी, प्रिजर्व करके रखना पड़ेगा, और ये इंडिया की सबसे बड़ी बिगेस्ट नेचुरल आर्क हो जाएगी जो जियो हेरिटेज टैग मिल जाएगा अगर इसे। तो अभी देखो जियो हेरिटेज टैग इसे मिला नहीं है, ये इंडिया की बिगेस्ट नेचुरल आर्क तो बन गई है लेकिन जियो हेरिटेज साइट नहीं है। तो जियो हेरिटेज साइट में जो बिगेस्ट साइट है वो अलग है, कौन सी है जानेंगे अभी। सुंदरगढ़ का जो रीजन है उड़ीसा में, इसके अलावा जो नेचुरल आर्क हैं कहाँ कहाँ पे हैं, दो और नेचुरल आर्क हैं जो बड़ी आर्क हैं हमारे इंडिया की नेचुरल आर्क। एक है तिरुपति में, तिरुमाला हिल्स में, और दूसरी है अंडमान निकोबार में। इनके बाद ये नई खोजी गई है सुंदरगढ़, लेकिन इन दोनों से ये बड़ी है नेचुरल आर्क सुंदरगढ़ में जो ये मिली है। तो इंडिया की जो बिगेस्ट नेचुरल आर्क है सुंदरगढ़ नेचुरल आर्क, ये प्रेजेंटली फेरुजिनस सैंडस्टोन में प्रेजेंट है और कामेथी फॉर्मेशन से अपर कामेथी फॉर्मेशन की फेरुजिनिसन, फेरुजिनिस, फेरुजिनस सैंडस्टोन में प्रेजेंट है। कब बनी हुई है ये, कब की बनी हुई है? लगभग एक सौ चौरासी से 160 मिलियन ईयर्स एगो।
मिडल जुरासिक एज के नाम से जानते हैं। देखो ज्योग्राफर ने जो पीरियड है, टाइम पीरियड, उसको एक नाम दिया हुआ है। एक सौ चौरासी से लेके 160 मिलियन ईयर्स पहले उस टाइम पीरियड को नाम दिया हुआ है मिडल जुरासिक एज। तो उस टाइम की ये बनी हुई है आर्क जो मिली है सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में उड़ीसा की। ओवल शेप्ड में है, अंडाकार, 30 मीटर की इसकी लंबाई है, लेंथ जो बेस में लंबाई है, और 12 मीटर ये ऊंचाई है इसकी। अब जानते हैं जियो हेरिटेज साइट, क्योंकि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने प्रपोज किया है कि इसको जियो हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर दिया जाए। अगर गवर्नमेंट इसे डिक्लेयर कर देती है तो फिर इसको प्रिजर्व करना पड़ेगा, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करनी पड़ेगी। जियो हेरिटेज साइट क्या होती हैं? देखो कोई भी ऐसी साइट हो, कोई भी ऐसी जगह, साइट का मतलब स्थल या जगह, जिसकी कोई रेयर और यूनिक क्वालिटी हो, चाहे जियोलॉजिकल क्वालिटी हो, चाहे जियोमॉर्फोलॉजिकल, मिनरलोजिकल, यानी कि वहाँ पे कोई खनिज पदार्थ मिलते हैं, मिनरल्स मिलते हैं, उनकी स्टडी की जाती है, अध्ययन किया जाता है, कोई पुरानी साइट है, पेलियोन्टोलॉजिकल है या पेट्रोलॉजिकल है, कुछ भी सिग्निफिकेंस है, कुछ भी नेचुरल आर्क हो सकती है या नेचुरल रॉक चट्टानें हो सकती हैं या कोई गुफा हो सकती है, केव्स, जिसकी कोई नेशनल और इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस है और उसका नेशनल इंटरनेशनल इंटरेस्ट है, तब उसको जियोलॉजिकल हेरिटेज साइट डिक्लेयर कर देते हैं। जीएसआई डिक्लेयर करती है geo heritage site, national geological monuments, इसको प्रोटेक्शन करने के लिए और मेंटेनेंस करने के लिए, मतलब इसको प्रिजर्व करने के लिए डिक्लेयर किया जाता है किसी भी स्थल को जियो हेरिटेज साइट जब उसकी कोई यूनिक और रेयर सिग्निफिकेंस होती है। फिर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और जिस स्टेट में वो है, जैसे अभी ये उड़ीसा में है नेचुरल आर्क जो बिगेस्ट मिली है, तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और उड़ीसा गवर्नमेंट दोनों मेजर्स लेंगी, स्टेप उठाए उठाएँगी, कदम उठाएँगी उसे प्रोटेक्ट करने के लिए, संरक्षित करने के लिए, संरक्षित करने के लिए। तो यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है export import bank of India, EXIM bank बोलते हैं शॉर्टकट में। प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर थ्री के लिए। EXIM Bank के जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं उन्होंने रिसेंटली कहा है कि इंडिया जो लाइन ऑफ क्रेडिट अफ्रीका को देता है ये डिफेंस एक्सपोर्ट के लिए ज़्यादा प्रोवाइड करेगा, ज़्यादा फोकस करेगा। यानी कि डिफेंस के जो इक्विपमेंट है, जैसे वीपन्स हैं, हथियार, आर्म्स, एम्यूनिशन, जो ये चाहता है अफ्रीकन कंट्रीज़, उनको ये लाइन ऑफ क्रेडिट प्रोवाइड करेगा। तो इसमें तीन बातें जानेंगे हम। एक तो EXIM Bank क्या है, लाइन ऑफ क्रेडिट क्या है और इसके क्या फ़ायदे हैं, किस तरह से काम करता है। पहले जानते हैं EXIM Bank के बारे में। फुल फॉर्म आपने जान ली, Export-Import Bank, यानी कि निर्यात आयात बैंक। भारत का ये Export-Import Bank, ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है हमारे कंट्री का, जो एक प्रीमियम एक्सपोर्ट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने के लिए लोन देता है, ये कर्ज देता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को। किसने बनाया था? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बनाया था, यानी कि इसका मालिक कौन है? Government of India. 1981 में एक्ट पास किया था, export import bank of India act 1981, तब इसको बनाया गया था। तो इसका पूरा मालिक कौन है? सारी share holding government of India के पास है, wholly owned by government of India. क्या सर्विस प्रोवाइड करता है? फाइनेंशियल असिस्टेंस, वित्तीय सहायता देता है एक्सपोर्टर और इंपोर्टर को। जो भी मान लो कोई कंपनी ऑर्गेनाइजेशन इंपोर्ट कर रही है, एक्सपोर्ट कर रही है, उसको लोन देता है, फाइनेंशियल असिस्टेंस। और ये लाइन ऑफ क्रेडिट भी देता है दूसरी कंट्रीज को भी। तो लाइन ऑफ क्रेडिट क्या है ये हमें जानना है इसमें मेनली। लाइन ऑफ क्रेडिट जानने से पहले इसका स्ट्रक्चर देख लो, इस बैंक में काम कैसे होता है। इस बैंक में देखो एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है जो इसका गवर्न करते हैं इस बैंक के ऑपरेशन को। इसमें एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है, उसमें एक चेयरमैन होता है, एक मैनेजिंग डायरेक्टर, दो डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर होते हैं। और ये जो डायरेक्टर है उनमें से एक एक आरबीआई से आता है, एक आईडीबीआई बैंक से आता है और एक ईसीजीसी लिमिटेड कंपनी से आता है। बारह से ज़्यादा जो डायरेक्टर हैं वो गवर्नमेंट नॉमिनेट नहीं कर सकती। इसमें बारह director maximum central government nominate कर सकती है, मतलब नामांकित कर सकती है इस बैंक में। लाइन ऑफ क्रेडिट क्या है? ये देखो बोरोइंग लिमिट सेट कर दी जाती है और उस लिमिट के अंदर कोई भी कंट्री या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ले सकता है लोन। जैसे मान लो ये EXIM Bank है, इसने अफ्रीकन कंट्रीज़ के लिए, अफ्रीकन कंट्रीज़ के लिए लिमिट लगा दी हंड्रेड डॉलर या हंड्रेड बिलियन डॉलर लगा लो, कम हो गई, मिलियन लगा लो, बिलियन ज़्यादा हो जाता है। हंड्रेड मिलियन डॉलर जो लोन की लिमिट लगा दी, किस पे? अफ्रीकन कंट्रीज़ पे, कोई सी भी कंट्री मान लो। अब क्या है, ये प्री सेट कर दिया कि कोई भी अफ्रीकन कंट्री है हंड्रेड मिलियन डॉलर तक लोन ले सकती है। अब इसके दायरे के अंदर लोन लेगी EXIM Bank से। मान लो इसने hundred hundred million dollar loan नहीं लिया, इसने सिर्फ फिफ्टी मिलियन डॉलर लोन लिया, तो इसकी लिमिट थी सौ की, इसने लिया पचास, तो ये बाकी का अपना पचास कभी भी ले सकती है। या फिर मान लो इसने पचास मिलियन डॉलर लोन लिया किसी अफ्रीकन कंट्रीज़ ने, इसने वापस कर दिया तीस मिलियन डॉलर, तो इसकी लिमिट फिर अस्सी डॉलर होगी, क्योंकि पचास लिया, पचास बच गया था, लेकिन तीस इसने वापस कर दिया, तो कितना हो गया पचास और तीस अस्सी, यानी कि फिर इसकी लिमिट एक्सटेंड हो गई, क्योंकि टोटल लिमिट कितनी है हंड्रेड। अगर वो दोबारा रीपेड कर देता है तो वो उसकी लिमिट उसमें जुड़ती रहती है, फिर वो जितना बचा है उतना फिर ले सकता है लोन। तो ये इस पर टाइम पीरियड लगा दिया जाता है और प्री सेट लिमिट कर दी जाती है, इसलिए इसको बोलते हैं प्री सेट बोरोइंग लिमिट, जो किसी भी टाइम पे कोई भी कंट्री ले सकती है, किसी भी टाइम पे EXIM Bank निर्धारित कर देगा लाइन ऑफ क्रेडिट के आपके लिए लिमिट इतनी रखी है और किसी भी टाइम ले सकते हो। और अगर उसने दोबारा उसे रीपेड कर दिया तो उसकी लिमिट फिर उसमें जुड़ती रहती है और वापस फिर वो लोन ले सकता है।
नेक्स्ट टॉपिक है Bangkok Vision 2030, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर टू के लिए। Recently ministry of external affair ने कहा है कि जो ये Bangkok Vision 2030 है, इसको हम इस साल के एंड में जो बिम्स्टेक का समिट होने वाला है उसमें अडॉप्ट करेंगे। तो पहले इसमें जानेंगे ये Bangkok Vision क्या है, फिर जानेंगे बिम्स्टेक के बारे में। बिम्स्टेक एक ऑर्गेनाइजेशन है, सात कंट्री इसमें मेंबर हैं, इसके सात कंट्री मेंबर हैं, सदस्य हैं। Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation इसकी फुल फॉर्म है। तो पहले जानते हैं Bangkok Vision 2030 के बारे में क्या है। देखो थाईलैंड ने ये प्रेजेंट किया था बिम्स्टेक Bangkok Vision 2030, किस लिए? ताकि बिम्स्टेक को 2030 तक प्रॉस्पेरस, रेजिलिएंट और ओपन बनाया जा सके, प्रो बनाया जा सके। प्रो का मतलब प्रॉस्पेरस, रेजिलिएंट एंड ओपन, सबके लिए। ये विजन क्लियर डायरेक्शन और प्रायोरिटी बताता है कि बिम्स्टेक का गोल क्या हो जाना चाहिए, जो ये सात कंट्री हैं किस किस फील्ड में कोलैबोरेट करेंगी, जो भी इनके सामने चैलेंजेस हैं, चुनौतियां हैं, उनसे टैकल करेंगी और नई नई अपॉर्चुनिटी हैं जो उनको प्रोवाइड करेंगी। और डॉक्यूमेंट्स है जो बिम्स्टेक का, उसमें फर्दर ये है कि इस बिम्स्टेक के अंदर और Bangkok Vision है जो 2030 का, इसके अंदर रीजन में पीस, स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी लेके आएंगे, यानी कि शांति, स्थिरता और आर्थिक सस्टेनेबिलिटी या सततता। जो गोल्स है इसका विजन का, वो देखो यूनाइटेड नेशन का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है और थाईलैंड का जो bio circular green economic model है, इससे कंप्लाई करता है। इसी की लाइन में है Bangkok Vision 2003। तो Bangkok Vision 2030 क्या है? जो बिम्स्टेक के कंट्रीज हैं, देखो ये इंडियन ओशन के पास कंट्री है बिम्स्टेक के, यहाँ पे पीस, स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लेके आनी है, यानी कि इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी, स्टेबिलिटी और पीस, शांति हो, स्टेबिलिटी हो, आपस में इनका आर्थिक जो सस्टेनेबिलिटी है वो सही हो और व्यापार में कॉपरेशन बढ़े इनका। तो ये बिम्स्टेक क्या है? बिम्स्टेक देखो एक रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जो 6 जून 1997 में बनाई थी। बैंकॉक डिक्लेरेशन साइन किया था तब ये बनाई थी। बैंकॉक थाईलैंड में एक जगह है, वहाँ पे ये साइन हुआ डिक्लेरेशन, उसी का नाम रख दिया बैंकॉक डिक्लेरेशन या बैंकॉक घोषणा पत्र। सात कंट्री हैं, बांग्लादेश, इंडिया, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, भूटान और नेपाल। मैप पे आप देख सकते हो ये इंडिया, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार और थाईलैंड, ये सात कंट्री हैं इस बिम्स्टेक के। चेयरमैनशिप देखो रोटेट्स होती रहती है इसकी हर साल अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में। जैसे इसके कंट्रीज हैं, जैसे बांग्लादेश के पास है इस साल, मान लो बांग्लादेश के पास है तो अगले साल इंडिया इंडिया के पास होगी, फिर म्यांमार के पास, फिर श्रीलंका के पास, फिर थाईलैंड, भूटान, नहीं भूटान आगे आएगा, बी पहले आता है ना, भूटान आगे आएगा इसमें और एन भी आगे आएगा, ये अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में नहीं दे रखे, तो इस तरह से होगा, इनमें रोटेट्स होती जाएगी चेयरमैनशिप।
बिम्स्टेक का जो थर्ड समिट हुआ था, थर्ड मीटिंग, उसमें इसका हेडक्वार्टर बना दिया गया। कहाँ पे? बांग्लादेश की कैपिटल ढाका, वहाँ पे इसका सेक्रेटेरिएट मुख्यालय बना हुआ है, हेडक्वार्टर। तो यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है Grain storage प्लान। ये देखो प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है इसका कुछ डेटा, और मेंस के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर थ्री के लिए और वन के लिए। यूनियन कैबिनेट ने रिसेंटली एक इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी बनाई है, मतलब कई सारे मंत्रालय से मेंबर आएँगे और इस कमेटी में शामिल होंगे, और वो काम क्या करेंगे, वो देखो हमारे इंडिया में Grain storage प्लान बनाएँगे। हमारे इंडिया में जो अनाज होता है ग्रेन, उसकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो कम है। इंडिया में देखो गेहूँ चावल ज़्यादा होते हैं, लेकिन उसे स्टोर करने के लिए हमारे पास जगह कम है और वो बाहर पड़ा रहता है, बारिश वगैरह होती है, ख़राब हो जाता है। तो इसके लिए हम स्टोरेज प्लान बनाने जा रहे हैं। इसके लिए यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी बनाने के लिए, और ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा Grain storage प्लान बनाएगा कोऑपरेटिव सेक्टर में, हमारे इंडिया में ये कमेटी बनाएगी। जो इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटी है इसमें कहाँ कहाँ से मेंबर आएँगे, देखो कई सारे इसमें मंत्रालय उनके मेंबर आएँगे। मिनिस्टर ऑफ कोऑपरेशन आएँगे, minister of agriculture, minister of consumer affair, minister of food processing industries, ये इसमें मेंबर आएँगे। इंडिया को नीड क्या है Grain storage की, अभी ऊपर डिस्कस किया हमने एक तो कि इंडिया में यानी कि ग्रेन ज़्यादा होता है, स्टोर करने की कैपेसिटी यानी बर्बाद हो जाता है। और क्या कारण है, देखो इंडिया की जो पॉपुलेशन है आपको पता है पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा हो गई है। पूरे वर्ल्ड की 18 परसेंट पॉपुलेशन हमारे इंडिया में रहती है, लगभग 1.4 बिलियन यानी कि 140 करोड़ की जनसंख्या हो चुकी है। पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन कितनी है, 7.9 बिलियन, 790 करोड़, उसमें से 140 करोड़ यानी कि 18 परसेंट पॉपुलेशन किसकी है, इंडिया की। ये डेटा आप यूज कर सकते हो मेंस के एग्जाम्पल, मेंस में इंट्रोड्यूस करने के लिए या एस्से में भी यूज कर सकते हो। और इंडिया में देखो जो एरेबल लैंड है, एरेबल लैंड का मतलब जो कृषि करने योग्य भूमि है, जहाँ पे कृषि की जा सकती है, एग्रीकल्चर की सक, की जा सकती है, वो पूरे वर्ल्ड का 11 परसेंट है केवल। पूरे वर्ल्ड में 1380 मिलियन हेक्टेयर लैंड है जिस पे कृषि की जा सकती है, और इंडिया में 160 मिलियन हेक्टेयर है, केवल 11 परसेंट। देखो 11 परसेंट हमारे पास एरेबल लैंड है, और हम कितने लोगों के लिए खाना बनाते हैं, इससे उगाते हैं 18 परसेंट पॉपुलेशन के लिए। इंडिया देखो वर्ल्ड का लार्जेस्ट फूड प्रोग्राम भी चला रहा है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट बनाया 2013 में, ये लगभग 81 करोड़ पीपल को कवर करता है। यहाँ पे कम कीमत में या फ्री में राशन दिया जाता है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत।
इसलिए इंडिया को फूड सिक्योरिटी सुनिश्चित करने के लिए, इंश्योर करने के लिए ग्रेन स्टोरेज प्लान बनाना ज़रूरी है। प्रेजेंटली इंडिया में कितना स्टोरेज है? देखो हमारे इंडिया में जो फूड का प्रोडक्शन होता है, लास्ट ईयर का ही देखें फूड का प्रोडक्शन मतलब प्रोडक्शन उत्पादन 311 मिलियन मैट्रिक टन हुआ था और स्टोरेज कितना है हमारे पास 145 million metric ton food grain को स्टोरेज करने के लिए हमारे पास कैपेसिटी है। मतलब 166 मिलियन मैट्रिक टन, 311 में से 145 घटा देंगे तो आ जाएगा 166 मिलियन मैट्रिक टन। इतना तो हमारा अनाज के लिए स्टोरेज है ही नहीं, वो बाहर ओपन में पड़ा रहता है और बारिश हो जाती है, ख़राब हो जाता है, सड़ जाता है, किसी के काम का नहीं रहता। इसका मतलब इंडिया का स्टोरेज जो कैपेसिटी है केवल 47% है। जितना हम टोटल फूड ग्रेन प्रोडक्शन करते हैं उसका उसका 47% हम स्टोरेज करके रख सकते हैं। रीजनल लेवल पे अगर देखें तो सदर्न स्टेट्स हैं जो सदर्न इंडियन स्टेट, उनमें 90% स्टोरेज कैपेसिटी है और नदर्न स्टेट्स हैं उनमें 50% से भी नीचे कैपेसिटी है, जैसे यूपी बिहार में। मतलब फूड ग्रेन ज़्यादा होता है, कैपेसिटी स्टोरेज करने की है ही नहीं। प्रेजेंटली देखो कई सारी गवर्नमेंट एजेंसी हैं जो फूड को स्टोरेज करती हैं, जैसे एफसीआई है, food corporation of India, central warehouse corporation है, corporation, warehouse development regulatory authority, railways भी प्रोटेक्ट करके रखती है स्टोरेज, सिविल सप्लाई डिपार्टमेंट है स्टेट्स के, ये ग्रेन मैनेजमेंट करते हैं हमारे इंडिया में। लेकिन अभी भी डिजायर्ड रिजल्ट नहीं मिला है, ओपन में पड़ा रहता है खाना, मतलब फूड ग्रेन्स, और वो सड़ जाता है। ग्लोबल सिनेरियो क्या है, देखो अगर चाइना की बात करें, चाइना में देखो 615 मिलियन मैट्रिक टन ग्रेन होता है, food grain production, wheat, rice, इन सबको मिला के। और हमारे इंडिया में कितना था, ऊपर हमने डिस्कस किया 311 मिलियन मैट्रिक टन, मतलब हमसे दुगना अनाज उगाता है चाइना, दुगना। और चाइना में स्टोरेज कैपेसिटी कितनी है, 660 मिलियन मैट्रिक टन, यानी कि जितना वो उगाता है उससे कहीं ज़्यादा स्टोरेज कैपेसिटी बना रखी है, मतलब बड़े बड़े वेयर हाउस, घर, बिल्डिंग बना रखी है जहाँ पे अनाज को रखा जा सके। और कंट्रीज़ में देखें, और कंट्री जैसे US, Brazil, Russia, Argentina, Ukraine, France, Canada, इनमें भी कैपेसिटी अपने फूड ग्रेन से कहीं ज़्यादा है जितना ये प्रोड्यूस करते हैं। तो यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है जस्टिस क्लॉक्स। प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और एसे में, एथिक्स में एग्जांपल यूज कर सकते हो आप, जस्टिस से रिलेटेड कोई टॉपिक आता है तो। देखो ये जस्टिस क्लॉक इलाहाबाद के हाई कोर्ट में इस तरह की लगाई गई, डिजिटल डिस्प्ले होगी जिस पे दिखाई देगा कितने एक साल में इस कोर्ट ने केस रिजॉल्व किए हैं, मतलब निपटारा किया है केस का, मामलों का, और कितने पेंडिंग पड़े हैं। इसकी ये डिजिटल डिस्प्ले ये शोकेस करेगी, एलईडी डिस्प्ले होगी ये, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेज सिस्टम लगाया जिसको जस्टिस क्लॉक का नाम दिया है। हाई कोर्ट के कॉम्प्लेक्स है एरिया उसमें लगाया गया है, ताकि जो आदमी आते हैं वहाँ पे देखो अपना जस्टिस न्याय मांगने के लिए उन्हें पता लगे कि इसने हाई कोर्ट ने कितने एक साल में केस को निपटारा किया है और कितने अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं। उसी हिसाब से वो उम्मीद लगा सकते हैं कि उन्हें न्याय मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो लोगों में अवेयरनेस आएगी एक तरह से, इंक्रीज अवेयरनेस इंक्रीज करने के लिए ये जस्टिस क्लॉक लगाई गई है जुडिशियल प्रोसेस के बारे में बताने के लिए। तो यही था इसमें। नेक्स्ट है Julley Ladakh या Hello Ladakh. देखो ये इंडियन नेवी का एक प्रोग्राम है। इसमें क्या है, प्रोग्राम में एक तरह से इसमें initiative लिया जाता है कि इंडियन नेवी के बारे में बताया जाता है, लोगों को अवेयर कराया जाता है, जागरूक कराया जाता है। अभी ये लद्दाख रीजन में हो रही है ये प्रोग्राम Julley Ladakh या Hello Ladakh. तो लद्दाख के लोगों को बताया जा रहा है इसमें इंडियन नेवी की क्या इंपॉर्टेंस है, और इंडियन नेवी की इंपॉर्टेंस बताते हुए वहाँ के यूथ हैं जो नौजवान हैं उनको एनकरेज करना, बढ़ावा देने कि आप भी आओ और इंडियन नेवी को ज्वाइन करो। यूथ को, सिविल सोसाइटी को, को इंगेज करके इसमें अवेयरनेस फैलाई जाती है। पहले ये प्रोग्राम नॉर्थ ईस्ट में चलाया था, कोस्टल एरियाज़ में चलाया था, वहाँ पे सक्सेसफुल रहा था। ऑब्जेक्टिव यही है, देखो 75 ईयर हो चुके हैं हमारे इंडिया के आज़ादी को, तो हम उसे सेलिब्रेट कर रहे हैं आज़ादी का अमृत महोत्सव। इंडियन नेवी इसमें प्रोग्राम करा रही है ताकि स्कूल्स में उनको अवेयरनेस दी जाए बच्चों को और अपॉर्चुनिटी उनके करियर के लिए एक हो, इसको प्रमोट किया जाए। यूथ ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट हो इंडियन नेवी को ज्वाइन करने के लिए। वुमन ऑफिसर्स हैं जो इंडियन नेवी में, उनको भी शोकेस किया जाता है, उनके बारे में बताया जाता है कि ये नारी शक्ति initiative का पार्ट है और वुमन ऑफिसर ने अपने करियर में क्या अचीवमेंट किया है इंडियन नेवी को, इंडियन नेवी को ज्वाइन करने के बाद। नए नए मान लो initiative लिए जाते हैं। और इसमें देखो जो नवल वेटरन्स है, मतलब इंडियन नेवी में जिन्होंने पहले पार्टिसिपेट किया, इंडियन नेवी में काम किया है, कोई सैनिक थे इंडियन नेवी के और बहुत ही प्रसिद्ध फेमस थे, या कोई वीर नारी है, वार विडो, वार में किसी का हस्बैंड मर गया, उसके बारे में बताना, उससे इंटैक्ट करना और उसको मतलब एक तरह से इंटैक्ट करके वहाँ पे जो आसपास के सोसाइटी यूथ है उसको एनकरेज करना ताकि वो इंडियन नेवी को ज्वाइन कर सके। तो इस तरह से इसमें प्रोग्राम चलाए जाते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है Bio-stimulants. ये देखो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, बस इतना जानना है ये क्या होते हैं Bio-stimulants. अभी न्यूज़ में इसलिए हैं क्योंकि देखो ये एफसीओ अमेंडमेंट ऑर्डर है 2021 का। एफसीओ का मतलब फर्टिलाइजर कंट्रोल ऑर्डर। इससे पहले 1985 का ये ऑर्डर था गवर्नमेंट का, उसमें संशोधन किया, अमेंडमेंट किया, नाम रख दिया एफसीओ अमेंडमेंट ऑर्डर ऑर्डर 2021, क्योंकि 2021 में क्या था। इसमें मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने नई गाइडलाइंस जारी की हैं Bio-stimulants के लिए। तो क्या है Bio-stimulants, इसके बारे में जानना है। और देखो एफसीओ जो अमेंडमेंट ऑर्डर है 2021 का, इसके शेड्यूल 6 में आते हैं Bio-stimulants. तो क्या है ये?
देखो, कोई भी सब्सटेंस या माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो सकता है जो प्लांट की ग्रोथ को, न्यूट्रिएंट अपटेक को, उसके प्रोसेस को बढ़ाने के लिए दिया जाता है। कोई भी कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म या सब्सटेंस हो सकता है जो उसमें न्यूट्रिएंट अपटेक को बढ़ाता हो, उसकी प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाता हो, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा फल लगे पौधे में, इसको बढ़ाता हो, स्टिमुलेट करता हो, उन सबको बायो स्टिमुलेंट बोलते हैं। लेकिन इसमें देखो, ये एफ सी ओ जो ऑर्डर है इसमें Bio-stimulants आते हैं, लेकिन जो पेस्टिसाइड भी तो डाले जाते हैं बहुत सारे प्लांट में, कीटनाशक, ताकि कीड़े वीड़े मर जाएं और प्लांट की ग्रोथ हो सके अच्छे से। लेकिन ये पेस्टिसाइड एफ सी ओ ऑर्डर में नहीं आते, याद रखना। पेस्टिसाइड आते हैं इंसेक्टिसाइड एक्ट 1968 है, उसके अंदर रेगुलेट किए जाते हैं पेस्टिसाइड। ये भी प्लांट ग्रोथ को स्टिमुलेट करने में फ़ायदा करते हैं, मतलब एक तरह से कीटनाशक हैं, कीड़ों को मार देंगे तो प्लांट की ग्रोथ ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि कीड़े वगैरह पेड़ों को ख़राब कर देते हैं, पेड़ पौधों को, और ग्रोथ रुक जाती है। तो याद रखना पेस्टिसाइड इस एक्ट के अंदर आते हैं और biostimulants F C O amendment order 2021 के अंदर आते हैं। क्या काम करते हैं ये जान लिया। इसमें कोई भी सब्सटेंस, कोई भी पदार्थ, कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जीव वगैरह, बैक्टीरिया, वायरस यूज हो सकता है प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए, टॉलरेंस को बढ़ाने के लिए। तो उन सबको ही बोलते हैं, उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, सब्सटेंस को जो प्लांट की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए दी जाते हैं, उनको बोलते हैं Bio-stimulants. नेक्स्ट टॉपिक है skill impact bond initiative. Prelims के लिए भी इंपॉर्टेंट है और जीएस पेपर 2, 3 और 1 के लिए भी मेंस में, या एसए के टॉपिक में एग्जाम्पल आप यूज कर सकते हो। ये देखो Skill Impact Bond initiative, इसमें लगभग 18,000 जॉब सीकर को स्किल प्रोवाइड की है और उनमें से 72% महिलाएं हैं। तो क्या काम करता है skill bond, skill impact bond initiative? Skill provide करता है, स्किल दक्षता देता है। इंडिया का पहला डेवलपमेंट इम्पैक्ट बॉन्ड है स्किल और एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए। किसने लॉन्च किया था? नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने। किसके अंडर काम करती है corporation? Ministry of skill development के अंदर। टारगेट क्या है? 50,000 यंग इंडियंस को इसमें स्किल प्रोवाइड करनी है और इसमें 60% बेनिफिशियरी वुमन हो कम से कम, और 4 साल के लिए दी जाएगी इसमें स्किल। ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है, यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पे काम करता है, यानी कि गवर्नमेंट कंपनी और प्राइवेट कंपनी दोनों मिलके इसमें काम करती हैं और स्किल प्रोवाइड करती हैं। और इसमें सिर्फ देखो सर्टिफिकेट नहीं दिया जाता ट्रेनिंग का, बल्कि ट्रेनिंग भी दी जाती है ताकि उन्हें एम्प्लॉयमेंट मिल सके, रोजगार मिल सके। तो सिग्निफिकेंस क्या होगा इसका? सिग्निफिकेंस यही है, महिलाओं को जो पेंडेमिक के दौरान उनका रोजगार चला गया, उन्हें नुकसान हुआ जो, तो ये नुकसान की भरपाई की जा सकती है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड की जा सकती है।
और प्राइवेट सेक्टर जो कैपिटल एक्सपर्टीज़ हैं उनको देखो प्रभाव डाला जा सकता है, स्किल प्रोवाइड की जा सकती है ताकि वो आगे जो प्राइवेट सेक्टर में जो इंडिविजुअल को स्किल मिली है उनको जॉब मिल सके। टेक्निकल वोकेशनल एजुकेशन इकोसिस्टम को स्ट्रेंथ किया जाता है, इसके अंदर नॉलेज प्रोवाइड की जाती है, गुड प्रैक्टिसेस अपनाई जाती हैं। तो डेवलपमेंट इम्पैक्ट बॉन्ड क्या हो गया, एक तरह से फाइनेंशियल टूल होता है ये, जो प्राइवेट सेक्टर फंडिंग को इम्पैक्ट करता है, प्रभावित करता है, ताकि सोशल और डेवलपमेंट चैलेंजेस हैं उनको निपटाया जा सके, एड्रेस किया जा सके। सामाजिक और विकास या विकसित चैलेंजेस हैं, विकास के क्षेत्र में चैलेंजेस आते हैं, चुनौतियाँ आती हैं, उनको फाइनेंशियल टूल के जरिए, वित्तीय सहायता के जरिए एड्रेस किया जा सके, निपटाया जा सके। तो ये एक डेवलपमेंट इम्पैक्ट बॉन्ड है। एग्जाम्पल के तौर पे मान लो अगर कोई मान लो इन्वेस्टर है, वो एजुकेशन प्रोग्राम के लिए वन मिलियन डॉलर प्रोवाइड करता है। मान लो मैं हूँ या कोई ए आदमी है, उसने किसी स्कूल बिल्डिंग के लिए या कॉलेज के लिए एक मिलियन डॉलर रुपया दिया और तब इसने ये दिया तो इसकी वजह से स्कूल में, कॉलेजेस में वहाँ पे लिटरेसी रेट बढ़ा, वहाँ पे लिटरेसी रेट के साथ साथ एजुकेशन अच्छी हुई, क्वालिटी एजुकेशन हुई, तब रिजल्ट अच्छा रहा। तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, जो भी इन्वेस्टर ने पैसा दिया था ए आदमी ने स्कूल बिल्डिंग के लिए, इम्प्रूवमेंट के लिए, तो फिर गवर्नमेंट उसको रीपे कर सकती है बाद में। एक एक मिलियन डॉलर की जगह one point two million dollar दे देगी उसे, जो रिटर्न है प्री डिटरमाइंड उसके साथ। मान लो उसने जैसे मान लो किसी एजुकेशन इंस्टीट्यूट में इन्वेस्ट किया था और उसने ये वादा किया था कि एजुकेशन इंस्टीट्यूशन ने कि वो उसे रिटर्न करने करेगा इंटरेस्ट के साथ, तो इसके साथ साथ गवर्नमेंट भी उसे रीपे कर सकती है गवर्नमेंट। और अगर मान लो इम्प्रूवमेंट नहीं हुआ क्वालिटी में, एजुकेशन की क्वालिटी में या लिटरेसी रेट में, तो क्या होगा, फिर गवर्नमेंट रीपे नहीं करेगी, फिर गवर्नमेंट उस इन्वेस्टर को रीपे नहीं करेगी और लोअर पेमेंट भी दे सकती है जितना उसने इन्वेस्ट किया। तो यही था इसके बारे में। नेक्स्ट टॉपिक है Wind Energy in India. ये प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है, जीएस पेपर थ्री के लिए। ग्लोबल विंड डे, वैश्विक हवा दिवस मनाया जाता है पंद्रह जून को हर साल। Ministry of new and renewable energy ने ऑर्गेनाइज किया एक day long event New Delhi में। एक दिन तक ग्लोबल विंड डे को सेलिब्रेट किया न्यू दिल्ली में। और इंडिया का एनर्जी अडॉप्शन क्या है, Wind Energy अडॉप्शन में सक्सेस रेट क्या है और फ्यूचर पोटेंशियल क्या है, इसको भी बताया, क्या क्या आउटकम रही। देखो विंड एटलस लॉन्च किया, उसमें देखो 150 metre above the ground level से ये एक विंड एटलस प्रिपेयर किया है। किसने? National institute of wind energy ने। National institute of wind energy कहाँ पे बना हुआ है ये? चेन्नई में। चेन्नई में इसने एक विंड एटलस बनाया है, मतलब Wind Energy कहाँ कहाँ पे और प्रोड्यूस की जा सकती है, कहाँ कहाँ पे पोटेंशियल है, इसके बारे में ये एटलस बताता है। इसमें ऑनशोर विंड पोटेंशियल कंट्री का बताया लगभग ग्यारह सौ चौंसठ गीगावाट 150 मीटर अबव ग्राउंड लेवल से।
और देखो राजस्थान है, उसने सबसे ज़्यादा कैपेसिटी एडिशन किया है। जैसे मान लो पहले राजस्थान एक गीगावाट Wind Energy प्रोड्यूस करता था, तो इसने मान लो पाँच कर दिया, पाँच गीगावाट और एडिशन कर दिया, इसने सबसे ज़्यादा किया है। और देखो गुजरात ने हाईएस्ट विंड कैपेसिटी एडिशन किया है ओपन एक्सेस के थ्रू। तमिलनाडु ने भी विंड टर्बाइंस के लिए, विंड टर्बाइंस को रीपावर करने के लिए इनिशिएट लिया है। सबसे ज़्यादा Wind Energy कहाँ पे प्रोड्यूस होती है? देखो एडिशन तो क्या राजस्थान ने, पहले जितना होता था उसमें सबसे ज़्यादा एडिशन किया राजस्थान ने, लेकिन सबसे ज़्यादा Wind Energy हमारे इंडिया में कहाँ पे प्रोड्यूस होती है, हवा से बिजली कहाँ पे बनाई जाती है, ये भी आपको याद रखना है, तमिलनाडु में याद रखना। और पूरे वर्ल्ड में इंडिया कितना है, क्या कौन से नंबर पे आता है Wind Energy में? फोर्थ नंबर पे आता है पूरे वर्ल्ड में विंड पावर कैपेसिटी में इंडिया। और करंटली फोर गीगावाट जो प्रोजेक्ट है Wind Energy का वो बनाया गया है। इंडिया में जो पोटेंशियल है सिक्सटी गीगावाट विंड का है और तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा Wind Energy प्रोड्यूस की जाती है। गवर्नमेंट ने Wind Energy को प्रमोट करने के लिए कुछ इनिशिएटिव चलाए हैं, जैसे national wind solar hybrid policy 2018, national offshore wind energy policy 2015। Wind energy के बारे में पूरा डिटेल में जानना तो अलग से लेक्चर बना हुआ है, आप देख सकते हो उसे, इकोनॉमी या इन्वायरमेंट की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। इंडिया का ओवरऑल रिन्यूएबल टारगेट कितना है, रिन्यूएबल एनर्जी से टारगेट कितना है, मतलब नवीनीकरण ऊर्जा, रिन्यूएबल एनर्जी में नवीनीकरण ऊर्जा में कौन कौन सी आती है, जैसे Wind Energy हवा से बनने वाली बिजली, सोलर एनर्जी सूरज से बनने वाली बिजली, या बायोमास से बनने वाली बिजली, या स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट होते हैं, ये सब रिन्यूएबल एनर्जी में आते हैं। तो कितना टारगेट है इंडिया का, लक्ष्य क्या है? देखो जितना हम एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं उसमें कम से कम 50% हम नॉन फॉसिल फ्यूल से एनर्जी डेवलप करें, जैसे रिन्यूएबल एनर्जी से विंड, सोलर या बायोमास से करें कम से कम 50% जितना हमारे इंडिया में प्रोड्यूस होता है। कब तक? 2030 तक आते आते। और 2030 तक आते आते कम से कम टारगेट ये है 500 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी हम अचीव करें 2030 तक। और नेट जीरो का टारगेट है 2070 तक। तो Wind Energy हम ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा बनाएंगे तो हमारे इन टारगेट में मदद करेगा। नेट जीरो का टारगेट हमारा 2070 तक का है। नेट जीरो का मतलब जितना हम कार्बन इमिशन करते हैं उतना एब्जॉर्ब भी कर लें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगा के या कोई टेक्नोलॉजी इंस्टॉल करके। तो ये हमारा 2070 तक का टारगेट है। नेक्स्ट है First Janjatiya Khel Mahotsav. ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, GS paper one art and culture के लिए एसए में ये एग्जाम्पल यूज किया जा सकता है। पहला जनजातीय खेल महोत्सव सेलिब्रेट किया गया है किसने? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने, उड़ीसा गवर्नमेंट और के आई I T university ने। कहाँ पे? भुवनेश्वर में। इसमें देखो खेल कराए जा रहे हैं स्पोर्ट्स, किसके? ट्राइबल कम्युनिटीज़ के, जनजातीय ट्राइबल कम्युनिटीज़ इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं।
इसमें एथलीट्स आ रहे हैं ट्राइबल कम्युनिटीज से, उनके ट्रेडिशनल जो स्पोर्ट्स हैं उनको कराया जा रहा है, उनकी कल्चर को भी प्रमोट किया जा रहा है। यहाँ पे उड़ीसा है वो एक ओवरऑल चैंपियन निकला है मेंस और वुमेंस कैटेगरी में ट्राइबल कम्युनिटीज़ में। इसमें 5000 ट्राइबल एथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया है। इसमें एक हज़ार ऑफिशियल 26 स्टेट से आए हैं पार्टिसिपेट करने के लिए, इन स्पोर्ट्स को कराने के लिए, गेम्स को कराने के लिए। कौन-कौन से गेम कराए जाते हैं उड़ीसा में? फेमस गेम है ये, जैसे rugby, hockey, kabaddi, football, kho kho, ये गेम कराए जाते हैं इसमें। तो उड़ीसा एक तरह से स्पोर्ट्स हब इन इंडिया का स्टेटस लेके ग्रो हो रहा है इस खेल की वजह से। तो यही था इसमें। एक देखो, एक ये एंस एनसेलाडस, एनसेलाडस एक मून न्यूज में था। एनसेलाडस मून कहाँ पे है ये मून? चंद्रमा, और किसका है ये? सैटर्न का है। सैटर्न जो शनि ग्रह है ना, उसका एक मून मिला है। ये मून तो पहले से मिला था, इसके अभी ये न्यूज में इसलिए था एंस एनसेलाडस, क्योंकि यहाँ पे नासा है जो नासा, नासा आप जानते हो अमेरिका की स्पेस एजेंसी, जैसे हमारे इंडिया की इसरो है। तो नासा का एक मिशन था जो सैटर्न पे, शनि पे भेजा था, कासिनी नाम का, कासिनी नाम का मिशन स्पेसक्राफ्ट। इसने अभी सैटर्न का जो ये मून है एनसेलाडस, यहाँ पे फास्फोरस गैस ढूंढी है। यहाँ पे पता लगाया कि इस मून पे फास्फोरस एक गैस प्रेजेंट है और फास्फोरस लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट गैस है, मतलब जीवन के लिए। तो यही थे आज के टॉपिक।